हज के मुकदर सफर पर मक्का मदिना गए हज यात्रियों की वापसे का सिलसिला भोपाल और इंदोर पॉइंट से सुरू हो चुका है हज करने के बाद पविछ धर्म इस्तल से भोपाल लोटे यात्रियों का जोरदार स्वागत किया गया बोपाल में सुबह साड़े चार बजे एरपोर्ट पर हाजियों की वापसी का पहला जत्ता पहुचा इसमें कुल 161 हजी शामिल थे सभी हजियों का देरातरी परिजनों के साथ राज्य हज कमिटी के अधिक्ष रफट वारसी और कमिटी के सदस्यों ने हारफुल मालाओं से यात्रियों का इस्तक्बाल किया करीब 40 दिन बाद अपनों को देखकर परिजनों की आँखों से आसु झलकाए पुरा एरपोर्ट तक्रीरों से गुंज उठा बता दे कि भोपाल के हाजियों की वापसी का सिलसला 31 जुलाई तक जारी रहेगा इस दौरा निहां के करीब 2300 से जादा हाजी वापस लोटेंगे प्रदेश के हाजियों की रवानगी के दोरान भी भोपाल के हाजियों की फ्लाइट देर रात और अलसुबर रवाना हुई थी जिसके चलते हज हाउस से हाजियों को आधी रात को रवाना किया गया था इसके बाद इनकी वाफसी का सिलसला भी देर रात शुरू होकर अलसुब पुरा होगा हाजियों को इस बार जमजम का पानी एरपोर्ट पर ही देने की विवस्था की गई है प्रभारी CEO मसुद अक्तर की मानोतो एरलाइन्स द्वारा एक साथ जमजम एरपोर्ट पर लाया जा रहा है एरपोर्ट अथारिटी की दिगरानी में रखे गए इन जमजम केन को हज कमिटी द्वारा हाजियों की वापसी पर वित्रित किया जा रहा है उन्होंने बताये कि सफर के दोरान होने वाली परिशानियों से बचाने के लिए हाजियों को अपने लगेज में जमजम लाने की पाबंदी लगाई गई है भोपाल से तहिर खान की रिपोर्ट आज हाजियों की पहली फ्लाइट आई अपने सरजमी हिंदुस्तान में आए हाज हाज कमिटी के चैर्मेन के नाते मैंने उनका स्वागत किया अपने देश में आने पर उनका वेलकम किया और उनको हाज की मुबारक बात दी 31 तारीक तक ये फ्लाइट आएंगी और लगबग 160 से लेकर 180 तक जहाज की कैपसिटी के अनुसार हाजी आती रहेंगे और जितने हाजी साहवानों से बात हुए सारे हाजी साहवान बड़े खुश थे और अल्लह ताला ने उनके सारे हरकान और हज को कुबूल फरमाया ऐसी हम सब लोग भी उनके साथ दुआएं थी अल्लह ताला उनके हज को कुबूल फरमाए और हिंदुस्तान की सरजमी पर उनका दिल की गहराई से इस तकवाल हम सब लोग कर रहे हैं हलो फ्रेंड्स आप देख रहे हमारा चैनल एस जर्वी 24 न्यूज हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना पुले